आज हम आपको ऐसी दो समुद्रों के बारे में बताने जा रही हैं जो मिलकर भी कभी नहीं मिलते कोई कहता है कि इसका जिक्र शिव पुरान में है तो कोई कहता है कि इसका जिक्र कुरान में है लेकिन फिर भी कोई भी इसका रहस्य नहीं जानता नमशकार दोस्तों मैं हूँ सौरब और हमारे नए एपिसोड में आपका हार दिख स्वागत है दुनिया के सबसे बड़े अनसुल्जे रहस्यों में शुमार है अलासका की खाड़ी इस खाड़ी में ऐसी जगां हैं जहां दो अलग-अलग समुद्रों का पानी जब टकराता है तो देखने वालों के होश उड़ जाते हैं जहां एक तरफ गहरा नीला पानी है तो दूसरी तरफ मटमेला नीला पानी कहते हैं कि इस अधबुत नजारे को देखने के लिए लोग दुनिया भर से आते हैं इस नजारे को देखकर हर कोई मंत्र मुद्ध हो जाता है कि आखिर इन दोनों समुद्रों का पानी आपस में क्यों नहीं मिलता आखिर इसका रहस्य क्या है क्योंकि इस नजारे को देख कर तो यही लगता है कि पानी के बीचो बीच कोई रहस्य मई अद्रिश्य दिवार है जिसे दोनों समुद्दों में से लांग में के कोई हिम्मत भी नहीं करता दुनिया भर में कई लोग इसे चमतकार मानते हैं तो कुछ इसे धारविक मान्यताओं से भी जोड़ते हैं मुसलिम मान्यताओं की मानी तो यह अल्ला का चमतकार है जिसका जिक्र पवित्र कुरान में भी है वहीं हिंदू मान्यता के मताबिक इसका जिक्र शिव महापुराण में भी किया गया है यानि प्रकृति के इस अद्बुत नजारे को धर्म से भी जोड़ा गया है धर्ति के करीब 30 प्रतिशत हिस्से पर जमीन और 70 प्रतिशत हिस्से पर पानी है लेकिन कुदरत का करिश्मा तो देखिए कि धर्ति पर यह दो महासागर मिलते तो जरूर है लेकिन दोनों का पानी साफ साफ अलग मज़र आता है दरसल अलास्का की इस खाड़ी में परशांत महासागर और हिंद महासागर आकर मिलते हैं इन दोनों समुद्र की सबसे निराली बात तो यह है कि यह दोनों कभी एक दूसरे की सीमा में प्रवेश ही नहीं करते जिसका अंदाजा आप उनके पानी के अलग-अलग रंगों से लगा सकते हैं अगर आज इस नजारे को करीब से देखना चाते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर शिप से जाना होगा कहते हैं कि दूर आसमान से देखने पर यह नजारा बहुद शानदार लगता है दरसल यह गलेशियर से आने वाला मटमेला नीला पानी है तो दूसरा गहरा नीला पानी है इन दोनों के मिलन की दिवार भी साफ नजाराती है असल में इन दोनों समुद्र के पानी अलग-अलग होने के वज़ा भी है वेग्यानिकों का कहना है कि यह पानी के घनत्व और तापमान समेट कई कारणों से चुड़ा हुआ है तमाम रिसर्च के बाद वेग्यानिक इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि इस जगां पर खारे और मीठे पानी का अलग-अलग घनत्व और उसमें मौजूद खनिज की वज़ा से इन दोनों समुद्र का पानी आपस में नहीं मिल पाता है परशान्त महा सागर का पानी गलेशियर से आने के कारण हलका नीला होता है और नंकी होता है जबकि हिंद महा सागर का पानी काफी ज़्यादा खारा होता है इन दोनों मा सागरों का पानी उपरी सतह पर अलग-अलग घनत्व होने की वज़ा से कभी नहीं मिल पाता और यह पानी जब आपस में टकराता है तो कुछ जाग पैदा होता है यह जाग पानी की उपरी सतह पर एक सीमा रिखा की तरह नजर आता है सूरज की रोशनी में मीठे और खारे पानी के अलग अलग घनत्व के कारण दोनों पानी का रंग एक दूसरे से एक दम जुदा होता है कहा जाता है कि हलके घनत्व वाला पानी उपर तैरता है और खारा पानी नीचे तैरता है यानि मटमेला पानी बीले पानी पर तेरता रहता है लेकिन इसका अंदाजा हर कोई नहीं लगा सकता खैर जो भी हो यह नजारा वांकि चौकाने वाला होता है आज के लिए बस इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शियर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा जैहन दोस्तों